तबी इस जमीन पर माफिया अतीक का कबजा था आज योगी सरकार गरीवों के लिए आशियाना बन वा रही है अतीक के गुर्गों से मुक्त कराई गई जमीन पर 76 फ्लेट बन रहे गरीब 6000 लोगों ने फ्लेट के लिए दे आवेदन नमस्कार मैं अनुश्का सिंग सीम योगी अधितिनाद पीए मोदी के हर गरीब को पक्का घर देने के वादे को यूपी में पूरी तरीके से लागू कर रहे हैं इसके लिए सीम योगी कई जगों को चिनहित कर चुके हैं जहां पीएम आवास योजना के तहट घर बनाकर गरीब परिवार को देना है फिलाल योगी ने जिस जगह पर घर बनाकर गरीब परिवारों को देने का फैसला किया है वो काफी सुर्खिया बटोर रहा है और लोग योगी की जैजैकार कर रहे हैं आपको बता दे कि माफिया अतीक एहमत की पतनी और उसके कई करीबी महीनों से फरार चल रहे हैं उसके दो बेटे जहां जेल में हैं वही दो नाबालिक बेटे बाल सुधार ग्री में हैं हाली में अतीक एहमत का चालिसवा जनम दिन था जिस दोरान उसकी कबर पर फूल चड़ाने वाला कोई नहीं था बात तपकी है जब उत्रप्रदेश में माफिया अतीक एहमत का सिक्का चल रहा था वो जिस जमीन को देख लेता था वो उसकी हो जाती थी वो अवैद रूप से जमीनों पर कबजा कर रहा था पुलेस और सरकार इसमें कुछ नहीं कर पाती थी उन्होंने अपने बाहुबल से हजारों एकर जमीन पर कबजा कर लिया योगी आदितिनात के मुखे मंतरी बनते ही वो दिन लद गए अतीक और उसका भाई अश्रव अब नहीं रहा दो बेटे जेल और दो बाल सुधार ग्री में है दूसरी ओर असद भी नहीं रहा और अतीक की पतनी पिछले कई महीनों से फरार चल रही है यूपी की योगी सरकार ने पिछले 3-4 सालों में अतीक और उसके समर्थकों की कई एकर जमीन छुडाई है जिसमें प्रियाग राज के लुकर गंज की जमीन को भी अतीक रमन से मुक्त कराया गया इस जमीन पर पिए मोधी अवास योजना के तहट 76 फ्लाट बनाए जा रहे हैं जहां अब तक करीब 70 फीसदी काम पूरा हो चुका है इस फ्लाट में सामने के ब्लॉक में फ्लाट को सफेध और किसरिया रंग दिया गया है आंतरिक रंग अभी भी सफेध है फ्लाट के लिए करीब 60,030 लोगों ने आवेदन किया है जिसके मानकों का स्थापन किया जा रहा है मुखे मंतरी योगी अदितिनाथ ने इसी जमीन पर फ्लाट का सिला नियास किया आपको बता दे कि अतीक जब इस जमीन पर कबजा कर रहा था तो वह चुनाव के दोरान प्रचाल समगरी यहां रखता था यह जमीन अतीक के करीबी दोस रफत की थी योगी सरकार ने इस सरकारी जमीन को वापस लिया है और पीएम अवास योजना की नीव रखी अब अतीक के कब जाए गए इसी जमीन पर फ्लाट बना कर योगी अधित्यनाद गरी परिवारों को खुशिया देने जा रहे हैं जो पीएम मोदी का सबसे बड़ा सपना था कि भारक के हर व्यक्ति के पास अपना खुद का पक्का मकान हो